मौसम की प्रतिकूल स्थिति तथा प्राकृतिक आपदाओं के प्रकोप से इस साल कुछ महत्वपूर्ण निर्यातक देशों में गेहूं का उत्पादन प्रभावित हुआ है, जिससे विश्व बाजार में कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। रूस, कनाडा तथा ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में उत्पादकों ने कीमतों में आगे और तेजी आने की उम्मीद से गेहूं का स्टॉक रोकना शुरू कर दिया है, जिससे विश्व बाजार में इस महत्वपूर्ण खाद्यान्न की सप्लाई में गिरावट आने के संकेत मिल रहे हैं। गेहूं का वैश्विक बकाया स्टॉक घटकर गत नौ वर्षों के निचले स्तर पर आ जाने का अनुमान लगाया गया है, जिससे बाजार आगे भी तेज रह सकता है। गेहूं के सबसे बड़े निर्यातक देश रूस में इस वर्ष बारिश का अभाव होने तथा तापमान काफी ऊंचा रहने से फसल को भारी नुकसान हुआ। अर्जेंटीना में गेहूं फसल की हालत सामान्य से कमजोर बताई जा रही है। हाल ही में रूस द्वारा काला सागर क्षेत्र में अनाज से लदे जहाज़ों पर आक्रमण किए जाने से निर्यातक देश इस रास्ते का उपयोग करने से बच रहे हैं। इससे गेहूं की सप्लाई पर असर पड़ने की संभावना। वहीं निर्यातक देश ऑस्ट्रेलिया तथा अर्जेंटीना में भयंकर गर्मी, वर्षा की कमी एवं घने कोहरे के प्रकोप के कारण लाखों टन गेहूं का नुकसान हो चुका है, जबकि खेतों की मिट्टी में नमी का अभाव होने से रूस, यूक्रेन एवं अमेरिका जैसे देशों में वर्ष 2025 की फसलों के लिए बिजाई प्रभावित होने की आशंका। रूस में गेहूं के उत्पादन का अनुमान घटा दिया गया है। इससे बाजार पर मनोवैज्ञानिक असर पड़ रहा है। जानकारों के अनुसार गेहूं के बाजार में सप्लाई एवं उपलब्धता की दृष्टि से मुश्किलें बढ़ गई है, जबकि आगे स्थिति और भी खराब होने की संभावना। यूएसडी के आंकड़ों से पता चलता है कि पाँच वर्ष पूर्व गेहूं का वैश्विक बकाया स्टॉक नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था, जिसके मुकाबले इस बार करीब 14 प्रतिशत कम रहने एक अनुमान है। Bureau report, Market Times TV.